हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes फॉर हिस्ट्री। मैं सौरभ आप सभी का अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आज मैं B.A Sem-3 के सब्जेक्ट कोड सी सी फाइव जो है हिस्ट्री ऑफ इंडिया थ्री, साढ़े सात सौ से बारह सौ ईस्वी, इसके अंतर्गत एक महत्वपूर्ण विषय पाल वंश लेकर उपस्थित हुआ हूं। तो चलिए बिना समय गंवाए हम अपने इस विषय को प्रारंभ करते हैं। पाल वंश। शशांक की मृत्यु के पश्चात बंगाल में लगभग एक शताब्दी तक केंद्रीय सत्ता का अभाव रहा और राजनीतिक अस्थिरता की स्थिति बनी रही। राजनीतिक अनिश्चितता का कारण संपूर्ण बंगाल में अराजकता फैल गई। बंगाल में अब यह महसूस किया जाने लगा कि वहाँ केंद्रीय शासन की आवश्यकता है। इसीलिए वहाँ की जनता के द्वारा गोपाल का चयन किया गया और उसे राजा बनाया गया। गोपाल ने सारी अव्यवस्था को दूर किया और सफलतापूर्वक साढ़े सात सौ ईस्वी से सात सौ सत्तर ईस्वी तक शासन किया। गोपाल ने पाल राजवंश की स्थापना की। गोपाल क्षत्रिय था। गोपाल का राज्य पूर्वी बंगाल में फैला हुआ था। इसके अतिरिक्त उसके बारे में और भी कुछ ज्ञात नहीं है। इतिहासकार तारानाथ बताते हैं कि गोपाल ने उदंतपुर का प्रसिद्ध विहार बनवाया। गोपाल का उत्तराधिकारी धर्मपाल हुआ। उसने 770 से 810 ईस्वी तक 40 वर्षों तक शासन किया। उसने अनेक सफलताएं हासिल की और विदेशों में अभियान भेजे। धर्मपाल के समय में राष्ट्रकूट और प्रतिहार शासक अपनी स्थिति, अपनी स्थिति सुदृढ़ करने में और अपने राज्य का विस्तार करने में लगे हुए थे। अतः धर्मपाल का उनसे संघर्ष होना स्वाभाविक था। धर्मपाल ने कन्नौज का शासक इंद्रायुध को पराजित करके चक्रायुध का शासन बनाया। इसके अतिरिक्त भोज, मत्स्य, भद्र, कुरु, यदु, यवन, अवंती और गांधार राज्यों ने उसका प्रभुत्व स्वीकार किया। धर्मपाल का उत्तर भारत में आधिपत्य स्थापित हो गया था, इसलिए उसे उत्तरापथ स्वामी कहा जाता है। धर्मपाल ने अपना आधिपत्य तो जमा लिया, लेकिन शांतिपूर्वक शासन न कर सका। गंगा यमुना के दोआब में प्रतिहार नरेश वत्सराज ने उसे परास्त किया। वह गौड़ का राजछत्र उठा ले गया, लेकिन वत्सराज को राष्ट्रकूट शासक ध्रुव ने परास्त किया और उसे मरुस्थल में भागकर शरण लेनी पड़ी। इसके पश्चात ध्रुव ने धर्मपाल को भी परास्त किया।
लेकिन इससे धर्मपाल का कोई विशेष हानि नहीं हुई। ध्रुव के दक्षिण में जाते ही धर्मपाल ने पुनः अपनी प्रतिष्ठा उत्तर भारत में स्थापित की। कुछ समय बाद धर्मपाल को प्रतिहार शासक नागभट द्वितीय का सामना करना पड़ा। नागभट ने कन्नौज जीत लिया, इसलिए धर्मपाल और नागभट द्वितीय के बीच मुंगेर के निकट युद्ध हुआ, जिसमें धर्मपाल परास्त हुआ। नागभट का भी वही हश्र हुआ जो वत्सराज का हुआ था। उसे राष्ट्रकूट जो थे गोविंद तृतीय ने हरा दिया। इस कारण धर्मपाल को इस बार भी विशेष हानि नहीं पहुँची। स्वयं भूपुराण में कहा गया है कि धर्मपाल ने नेपाल पर भी अधिकार कर लिया था। धर्मपाल ने परमेश्वर, परम भट्टारक और महाराज धीराज की उपाधियाँ धारण की। धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय और सोमपुर के बिहार की स्थापना की। उसके द्वारा स्थापित उदंतपुर का बौद्ध विहार काफ़ी प्रसिद्ध रहा। इस प्रकार धर्मपाल ने युद्ध एवं शांति दोनों ही क्षेत्रों में कार्य किया। धर्मपाल के बाद उसका पुत्र देवपाल ने 810 से 850 ईस्वी तक शासन किया। उसने साम्राज्य में वृद्धि की और समस्त उत्तर भारत में अपना आधिपत्य स्थापित किया। उसने प्रागज्योतिषपुर पर विजय प्राप्त की और हूण, गुर्जर एवं द्रविड़ शासकों के गर्व को चूर किया। उसके भाई जयपाल और पौत्र केदार मिश्र उसके प्रमुख सहायक रहे। नागभट द्वितीय के पुत्र रामभद्र और उसके पुत्र अमोघ वर्ष को देवपाल ने परास्त किया। देवपाल बौद्ध मत का मठ का, सॉरी, देवपाल बौद्ध मत का महान आश्रयदाता था। उसने भिक्षुओं को आश्रय दिया और सुवर्णद्वीप और यवभूमि के राजा बालपुत्र देव द्वारा निर्मित विहार के निर्वाह के लिए पाँच गाँव दान में दिए। देवपाल ने अनेक मंदिर और विहार बनवाए। देवपाल के पश्चात उसका पुत्र या भतीजा विग्रहपाल शासक बना, लेकिन उसने तीन या चार वर्ष शासन करके राज त्याग दिया और संन्यासी बन गया। विग्रहपाल के बाद नारायणपाल शासक बना। उसने लगभग पचास वर्ष शासन किया। उसके काल में अनेक उतार चढ़ाव आए। एक समय तो उसका राज्य केवल बंगाल तक ही सीमित रह गया था, लेकिन शासन के अंतिम दिनों में उसने खोए हुए क्षेत्र को पुनः प्राप्त कर लिया। उसने 908 ईस्वी में अपनी मृत्यु से पहले बंगाल और बिहार पर अपनी प्रभुता स्थापित कर ली। नारायण पाल के पश्चात राज्यपाल गोपाल द्वितीय और विग्रहपाल द्वितीय ने नौ सौ अट्ठासी ईस्वी तक शासन किया। विग्रहपाल द्वितीय के बाद उसके पुत्र महिपाल प्रथम ने 988 से 1038 ईस्वी तक शासन किया। महिपाल के राज्य में दीवजपुर, मुजफ्फरपुर, पटना, गया, तिवेरा जैसे दूर दूर के राज्य सम्मिलित थे। महिपाल ने कंबोज वंश से उत्तरी बंगाल जीत लिया। महिपाल के सारनाथ अभिलेख में उसके द्वारा निर्मित गंधकुटी का वर्णन है। महिपाल के शासनकाल में 1021 से 1025 ईस्वी के बीच राजेंद्र चोल ने उत्तर भारत पर आक्रमण किया था। उसने पूर्वी बंगाल के राजा गोविंद चंद्र को परास्त किया और उसके बाद महिपाल को भी परास्त किया। महिपाल के शासन के अंतिम समय में कलचुरी शासक गांगेय देव ने उस पर आक्रमण किया और उसे परास्त किया। महिपाल के पश्चात नयपाल ने 1038 ईस्वी से 1055 ईस्वी तक शासन किया। उसने कलचुरी शासक कर्णदेव को परास्त किया। विक्रमशिला विहार के बिहार के आचार्य दीपंकर श्री ज्ञान ने कर्ण को आश्रय दिया। कौशल के राजा महाशिव गुप्त को भी नयपाल का सामना करना पड़ा। विग्रहपाल तृतीय के समय में पाल और कलचुरी वंशों में पुनः द्वंद्व शुरू हो गया। कर्णदेव ने पुनः पाल शासक पर आक्रमण किया, परंतु परास्त हुआ। उसने अपनी पुत्री यौवनश्री का विवाह विग्रहपाल तृतीय से कर दिया। लगभग एक हज़ार अड़सठ ईस्वी में चालुक्य वंशीय विक्रमादित्य षष्ठ ने विग्रहपाल तृतीय को हराया। विग्रहपाल तृतीय की 1070 ईस्वी में मृत्यु हो गई। विग्रहपाल तृतीय के बाद महिपाल द्वितीय, सुखपाल और रामपाल शासक बने। विग्रहपाल तृतीय को बंगाल शासकों ने अपदस्थ कर दिया। सुखपाल और रामपाल भाग गए। सुखपाल ने मात्र दो वर्षों तक शासन किया। सुखपाल के बाद रामपाल शासक बना। वह अंतिम सफल पाल शासक था। उसने केवर्त प्रमुख भीम को परास्त किया और उसके बाद कामरूप और कलिंग पर आक्रमण किए। पूर्वी बंगाल के राजा यादव वर्मा ने भी उसका संरक्षण प्राप्त करने की चेष्टा की। रामपाल ने 1120 ईस्वी में गंगा में कूदकर आत्महत्या कर ली। रामपाल का उत्तराधिकारी कुमारपाल हुआ। उसके मंत्री वैद्यदेव ने कामरूप में हुए विद्रोह को दबा दिया। वैद्यदेव ने कामरूप में अपना स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिया। बाद में सभी शासक अशक्त और अयोग्य थे। सामंतों की स्वतंत्रता और विजय सेन के उदय ने पाल शासकों, पाल राज्य को सीमित कर दिया। अंतिम ज्ञात पाल शासक गोविंद पाल था, जिसका उल्लेख 1175 ईस्वी के एक अभिलेख में किया गया है। इस प्रकार से हमारा यह विषय यहाँ समाप्त होता है। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।